Okay guys, तो ये आज के दिन का पहला वीडियो है, इसीलिए गाइस कुछ अनाउंसमेंट्स जो मैं पहले एक मिनट में बता देता हूँ, देन उसके बाद वीडियो को मैं स्टार्ट करूँगा। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि दिन में अब दो वीडियोस अपलोड होंगी, देन इस नंबर को मैं आगे जा करके तीन पर भी शिफ्ट करूँगा, मतलब एक दिन में तीन वीडियोस अपलोड होंगी। जैसे आप देख सकते हो कल के दिन मैंने दो वीडियोस अपलोड किया था, उसी तरह से दो वीडियोस अपलोड होंगी। टाइमिंग क्या रहेगा, आठ बजे सुबह एक, मतलब एट ए एम, देन आठ बजे शाम को एक, मतलब शाम या रात जो कह लो एट पी एम। तो आठ बजे सुबह को एंड आठ बजे शाम को एक वीडियोस अपलोड हो, दो वीडियोस अपलोड होंगी। तो आप सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर देना, क्योंकि दोनों ही वीडियोस काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है। तो अब स्टार्ट करते हैं। देन एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, इन सब वीडियोस का लिंक आपको आई बटन पे मिल रहा होगा कुछ इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस का, तो आप डेफिनेटली उन वीडियोस को जा करके देख सकते हो। सो, uh, मैं वापस आता हूँ एंड अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बात करने वाले हैं आज हम सोना बी एल डब्ल्यू जो भी है, जिसको हम Sona Comstar कहते हैं शॉर्ट में, या फिर आप sona blw भी कह सकते हो, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो उससे पहले, मतलब बात स्टार्ट करने के पहले इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे टेक्निकल्स के ऊपर, सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स एंड थोड़े से फंडामेंटल्स के ऊपर बात करेंगे, बिल्कुल थोड़े से। क्यों? क्योंकि गाइस मैंने इसका वीडियो पहले ही बना रखा है एंड ज़्यादा दिन पहले भी नहीं, एक महीने पहले मैंने इसको कवर किया था। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो मेरा चैनल, ये देखो Sona Comstar, और यहाँ पे गाइज आप नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे डेट दिखेगा ट्वेंटियथ अप्रैल, ठीक है। और मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया है, ये देखो ट्वेंटियथ अप्रैल। अब देखो ट्वेंटियथ अप्रैल का वीडियो है तो मैं एक दिन पहले वीडियो बनाऊंगा ऑब्वियसली, तो नाइनटीन्थ अप्रैल को मैं वीडियो बनाता हूँ एंड ट्वेंटियथ अप्रैल को आ, वो पोस्ट करता हूँ। बाकी अगर आपको विश्वास नहीं होता तो आप यहाँ पे भी देख सकते हो, एक सेकंड, यहाँ पे आप जो आ, एक सेकंड मैं थोड़ा फुल स्क्रीन कर लूँ, यहाँ पे आप जो टाइम है ये भी आप टाइम एंड डेट देख सकते हो वीडियो में जा करके कि ये टाइम एंड डेट कौन सा है। और यहाँ पे गाइज मैंने इसे मार्क कर लिया है, ठीक है। तो मैंने इसे पहले ही बताया था और इस चीज़ में मैंने लेवल्स भी बनाए थे, आप देख सकते हो लेवल्स को जो यहाँ पे बने हुए हैं, बस एक लाइन मैंने यहाँ पे मिटा दिया और कुछ नहीं। बाकी यहाँ पे जो सारे लेवल्स है वो सारे लेवल्स यहाँ पे सेम टू सेम बने हुए हैं, ठीक है। और बाकी आएंगे टेक्निकल पे, लेकिन उससे पहले अगर आपको इसके बारे में जानना है, इसके बिजनेस के बारे में, मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आप लॉन्ग टर्म में जाना चाहते हो तो आपको बिजनेस का नॉलेज होना चाहिए कि आखिर ये क्या बिजनेस करती है। मैंने इसके पहले एक वीडियो में बताया हुआ है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, आप हमेशा इस चीज़ को लिख लो, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है। लॉन्ग टर्म मतलब कितना, दो साल, तीन साल, पाँच साल, मतलब अराउंड पाँच साल के एवरेज में मान लो, पाँच साल, छः साल, इस तरह का अगर आपको लॉन्ग टर्म में रखना है इतने साल, तो आप सबसे पहले बिजनेस देखो, सबसे इंपॉर्टेंट। देन उससे कम इंपॉर्टेंट है आपका फंडामेंटल, देन सबसे कम इंपॉर्टेंट है आपका टेक्निकल, ठीक है। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म में आते हो, मतलब अगर आपको दो महीने, पाँच महीने, एक साल या मैक्सिमम दो साल आपको रखना है, शॉर्ट टर्म दो साल नहीं होता वैसे, बट ठीक है एक डेढ़ साल अगर आपको रखना है, उसके बाद आपको बेच देना है, तो आप सबसे पहले ध्यान दोगे टेक्निकल्स पे, उसके बाद ध्यान दोगे आप फंडामेंटल्स पे, उसके बाद ध्यान दोगे आप बिजनेस पे। मतलब अगर आप छः महीने या तीन महीने करते हो तो बिजनेस आपको देखने का भी जरूरत नहीं होता, बस टेक्निकल के ऊपर चले जाओ। और अगर आप जितना टाइम ड्यूरेशन बढ़ाओगे बिजनेस उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता जाएगा। तो आप इस चीज़ को हमेशा याद रखना, मैंने दो वीडियोज़ में इसको मेंशन कर दिया। और इसीलिए इसी वजह से अगर आपको लॉन्ग टर्म में जाना है सो डेफिनेटली आप इस वीडियो को जा करके देखो। अब ये वीडियो आपको कहाँ मिलेगा, वही चीज़ आई बटन पे आपको मिल गया होगा लिंक, मैं यहाँ पे आई बटन पे जो है आपको लिंक मिल रहा होगा, तो आप यहाँ से देख लेना, या फिर आप एक काम कर सकते हो, इस वीडियो को आराम से देख लो एंड तक, एंड एंड स्क्रीन में मैं आपको जो है इसका कार्ड प्रोवाइड कर दूंगा, सो वहाँ से भी आप डायरेक्टली जा करके जंप कर सकते हो एंड जंप करके डायरेक्टली इस वीडियो पे आप आ जाओगे, ठीक है। अब ये वीडियो किनको देखना है, जिनका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है, एंड मैं बोलूंगा आप इसमें लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव ही रखो, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए बिजनेस मैंने इसमें बहुत डिटेल में बताया हुआ है, शायद 10 से 15 मिनट तो बिजनेस के बारे में ही बात हुआ है, शायद 21-22 मिनट का वीडियो है। ओके, सो 30 मिनट्स का वीडियो है, जिसमें से 20 मिनट तो मैंने बिजनेस के ऊपर बात किया होगा, 15-20 मिनट, एंड उसके बाद फंडामेंटल्स के ऊपर बात किया हुआ है। तो बाकी मैं थोड़े और फंडामेंटल्स इसमें कवर कर देता हूँ, क्योंकि गाइज इसमें जो है दिसंबर क्वार्टर आया था, लेकिन नया जो है मार्च क्वार्टर आ चुका है। एंड अगर आप मार्च क्वार्टर के नंबर्स को देखो तो मैं एक बार डिस्कस कर देता हूँ इसके नंबर्स को। तो मार्च 23 को हम कंपेयर करेंगे मार्च 22 से, मतलब Y O Y year on year comparison. तो यहाँ पे देख सकते हो 548 था सेल्स, बढ़ करके 743 हो गया, बहुत अच्छा ग्रोथ है सेल्स में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 133, 133 से बढ़ करके 200 हो गया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट बहुत अच्छा ग्रोथ है। यहाँ पे मार्जिन भी आप देख सकते हो अब इंक्रीज हो रहा है, मतलब मार्जिन श्रिंक हो गया था, पहले ये 33% 30% का मार्जिन हुआ करता था और उसके बाद ये घट करके 24 तक आ गया था, देन उसके बाद ये 25, 26 होते हुए 27 चला गया है। तो ऑपरेटिंग मार्जिन भी इंक्रीज हुआ है, अगर, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इंक्रीज हुआ है, ओपीएम परसेंटेज जिसे हम कहते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो आप देख सकते हो 109 था, बढ़ करके 150 तक पहुंच चुका है, तो ये भी इंक्रीज हुआ है, बहुत अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट भी देख सकते हो 105 से 120, ईपीएस भी 1.79 से 2.05, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे सब कुछ इंक्रीजिंग है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखते हो, मतलब मैं आपको नहीं बोलूंगा आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखो, ये इंपॉर्टेंट है, बट अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपेयर करते हो, मतलब आ, देखो आप समझो इस चीज़ को भी, ईयर ऑन ईयर कंपेरिजन जो है अगर एटी परसेंट है या मान लो सेवेंटी परसेंट है, सेवेंटी फाइव परसेंट मान लेते हैं, वाई ओ वाई मतलब ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन जो है वो 75% इंपॉर्टेंट है एंड 25% इंपॉर्टेंट कह लो आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपैरिजन है। तो इसीलिए हम इसको इग्नोर भी करते हैं, क्योंकि अगर ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन में अगर अच्छा परफॉर्म करता है कोई क्वार्टर तो हम उसे अच्छा क्वार्टर मान लेते हैं, और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर कंपैरिजन में अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए हम कभी-कभी कंपेयर नहीं करते, बट अगर आप चाहो तो कंपेयर कर सकते हो। अ, अच्छा है तो बहुत अच्छी बात है, और क्वार्टर में अगर ख़राब भी परफॉर्म किया है, मतलब अगल बगल वाले क्वार्टर्स में, तो कोई दिक्कत भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं, सेल्स आप देखो इंक्रीजिंग है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीजिंग है, मार्जिन इंक्रीज हुआ है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स इंक्रीज हुआ है, नेट प्रॉफिट ईपीएस सब कुछ इंक्रीज हुआ है। तो काफ़ी अच्छा क्वार्टर रहा ये।
sona blw के लिए। अगर profit and loss statement एक बार मैं आपको चेक करके दिखा दूँ, ये देखो 612 था, 700 गया, एक हज़ार पार हुआ, पंद्रह, एक हज़ार पार हुआ, पंद्रह सौ पार हुआ, दो हज़ार पार हुआ, छब्बीस सौ ये पहुंच चुका है। मतलब यहाँ पे लगातार जो है सेल्स इंक्रीजिंग है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है सेल्स में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आप देख सकते हो 162 हुआ, 200, 243, 441, <clears throat> sorry 560, 675। Operating profit भी इंक्रीजिंग है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी आप देख लो लगातार इंक्रीजिंग है। मार्जिन भी आप देख सकते हो यहाँ पे जो है पहले थोड़ा ज़्यादा मार्जिन था, अब जो है वो थोड़ा श्रिंक हो चुका है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे जब ये जाएगा तो और भी ये जो है बढ़ जाएगा। जैसे आप देख सकते हो कोविड के टाइम में श्रिंक हुआ था 23% पे, लेकिन ये फिर से रिकवर होकर के 28 तक पहुंच गया था। वैसे यहाँ पे भी इन्फ्लेशन की वजह से श्रिंक हुआ 25% तक, लेकिन मुझे लगता है ये फिर से 28 को हिट कर देगा। एंड आप देख ही सकते हो क्वार्टर्स में, और आप देख भी लेना क्वार्टर्स में ये 27 तक हिट कर चुका है। आगे बढ़ते हैं और अगर आप देखोगे प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट या ईपीएस, तो दोनों यहाँ पे देख सकते हो एकदम इंक्रीजिंग है, कोई भी दिक्कत नहीं है। डिविडेंड भी कंपनी देती है जो कि अच्छी बात है, ठीक बात है। और वैसे भी डिविडेंड के पीछे वैसे तो लोग नहीं भागते हैं, अब आपके ऊपर है कि आप डिविडेंड के ऊपर जाते हो नहीं जाते हो, मैं उतना इंपॉर्टेंस पर्सनली नहीं देता हूँ। अगर बात करें यहाँ पे बैलेंस शीट की, तो बैलेंस शीट में हम क्या देखते हैं मेनली मेनली हम देखते हैं रिजर्व्स को एंड बोरोइंग्स को। तो रिजर्व्स कितने कंपनी के पास 1700 करोड़ रुपए के रिजर्व्स है, जो कि बहुत है, मतलब एनफ है। एंड बोरोइंग्स कितनी है कंपनी के पास 295, मतलब अराउंड 300 करोड़ की बोरोइंग है। एंड इसमें भी मैं एक बार आपको short term and long term दिखा देता हूँ कि कौन सी क्या है। तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग 49 है एंड शॉर्ट टर्म बोरोइंग ही ज़्यादा है 169 के आसपास एंड थोड़ी सी लीज है। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरोइंग ज़्यादा है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग बहुत कम है, मतलब 50 का 50 करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरोइंग है। एंड जो मेजर प्रॉब्लम होता है वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग से ही होता है, मैं आपसे कहता हूँ यही चीज़, क्योंकि शॉर्ट टर्म बोरोइंग तो एक साल में उसको रीपेमेंट कर देना होता है, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। <clears throat> सॉरी, डेट इक्विटी की बात करें तो डेट इक्विटी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, यहाँ पर दिख नहीं रहा है। खैर जो भी है डेट इक्विटी आप इससे अंदाज़ा लगा ही सकते हो, अगर इसको आप कंपेयर करोगे तो डेट इक्विटी क्या ही बैठेगा, मतलब 0.0 कुछ में होगा। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पे सी डब्ल्यू I P की, तो कुछ खास सी डब्ल्यू I P नहीं है, but yes C W I P थोड़ा थोड़ा चल रहा है और बाकी आप चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं इन्वेस्टर्स में, तो इन्वेस्टर्स में मैंने यहाँ पे प्रमोटर्स जो है स्पेशल कुछ डिफरेंस आया है, तो मैं इसलिए इसको डिस्कस कर रहा हूँ shareholding pattern को। तो यहाँ पे देख सकते हो shareholding pattern पहले यहाँ तक तो तब भी ठीक था, तो यहाँ पे क्या हो गया, प्रोमोटर्स अचानक से 53 से घट करके 33 पे क्यों आ गए? ये एक सवाल बन करके आता है कि आ, क्या ये सही है, क्या ये गलत है, आ, क्या हमें एग्जिट कर देना चाहिए, प्रमोटर तो स्टेक बेच करके निकल रहे हैं एंड मतलब ये तो ऐसा मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए और बहुत कुछ लोग कहेंगे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ठीक है, आप ध्यान से समझना इस चीज़ को। मैं आपसे पिछले वीडियोस जो मुझे फॉलो करते हैं, जो मुझे देखते हैं यूट्यूब पे, तो उनको पता होगा मैं आपसे हमेशा एक ही चीज़ कहता हूँ कि प्रोमोटर अगर सेल कर रहे हैं, एक सेकंड मैं अच्छे से लिख दूँ, प्रोमोटर अगर सेल कर रहे हैं तो दिक्कत तो है, बट अगर वो बाई कौन कर रहा है ये भी डिपेंड करता है कि अगर प्रमोटर सेल कर रहा है तो बाई कौन कर रहा है। अगर बाई कर रहा है रिटेल, मतलब ये जो पब्लिक है, रिटेल इन्वेस्टर्स, अगर ये बाई कर रहे हैं तो कंपनी तो आप तभी छोड़ दो, देखो और छोड़ दो, सोचना ही नहीं है कुछ। और अगर और अगर यहाँ पे एफ I eyes और डी I eyes buying कर रहे हैं, मतलब अगर एच एन आईज कह लो, ठीक है, एफ I eyes कह लो, एच एन आईज तो उतने बाई नहीं करते हैं प्रमोटर, अगर दो दो पाँच पाँच परसेंट सेल करेंगे तो एच एन आईज उतने ज़्यादा बाई नहीं करते हैं, वो एक परसेंट दो परसेंट तक बाई करते हैं एंड कुछ के, कुछ केसेस में चार पाँच परसेंट तक ही बाई करते हैं। तो जो भी है, तो एच एन आईज को हटा देते हैं फिलहाल के लिए। अगर यहाँ पे अगर आप देखते हो एफ I eyes को, अगर आप देखते हो डी I eyes को, अगर आप देखते हो एफ डी आईज को एंड इस तरह के लोगों को आप देखते हो तो आपको कोई डरने की बात नहीं है। मतलब यहाँ पे सिर्फ आप समझ लो एक हाथ से दूसरे हाथ में जा रहा है शेयर और कोई दिक्कत नहीं है। एंड यहाँ पे आप देखो, अगर आप सोचो खुद ही 53% है, ठीक है, प्रमोटर्स के पास, अगर वो 53 से बेच करके 20.5% यहाँ पे 53% बेचा गया है, ठीक है, तो अगर 20%, 20.5% ये बेच देंगे तो ये शेयर तो कहाँ चला जाएगा, ठीक है, आप समझ रहे हो इस चीज़ को, तो कितना पैनिक सेलिंग आएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, सिंपल सा आप ये चीज़ भी देख लो कि अगर प्रमोटर्स ने यहाँ पे 20% कम किया है तो वो 20% गया कहाँ, <coughs> सॉरी, आप खुद से पूछो वो 20% कहाँ गया, क्या वो पब्लिक के पास गया? पब्लिक के पास तो एक भी परसेंट नहीं गया। आप अगर इन दोनों को माइनस करते हो, मार्च क्वार्टर, मार्च क्वार्टर और दिसंबर क्वार्टर माइनस करो, कितना आएगा, यहाँ पे एक और यहाँ पे आ जाएगा 17, तो यहाँ पे आ जाएगा 18, मतलब 0.18% जो है वो पब्लिक ने बाई किया है, 0.18%, तो गया कहाँ? बाकी यहाँ पे जो 20.53% था उसमें से 0.18% तो यहाँ गया, बाकी कहाँ गया? तो बाकी जो 20% है, पूरा 20% में से एफ I eyes के पास आप देखो 11 से 24 हो गया, कितना इंक्रीज हुआ, 13, ठीक है, 13 इनके पास गया, 7 किनके पास गया, तो देखो 24 से 31 हो गया, 7 इनके पास गया। तो डी I eyes ने बाई किया 7%, एफ I eyes ने बाई किया है 13%। तो इसी वजह से यहाँ पे जो है हमें प्रोमोटर्स का स्टेक कम होता हुआ दिख रहा है and F I Is and D I S का स्टेक बहुत ज़्यादा होता हुआ दिख रहा है। एंड आप देखो डी I S का स्टेक तो काफ़ी मतलब जल्दी इंक्रीज हुआ है, 15 था, 16 हुआ, फिर 17, अ, 17 18 कुछ नहीं हुआ, डायरेक्ट 24 हो गया, फिर 24 से 31 हो गया। और एफ I eyes का तो उससे भी जल्दी है, क्योंकि आप देखो 8% था, ठीक है, फिर 11 हुआ, 11 ही रहा, एंड 11 से डायरेक्ट 24, मतलब डायरेक्ट होल्डिंग डबल हो गया, 11 का डबल होता है 22, उससे भी ज़्यादा हो चुका है। तो आप समझ ही सकते हो कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपको डरने की कोई भी बात नहीं है। मतलब आप 1% भी अगर डर रहे हो तो मैं बोलूँगा वेस्ट है, मत डरो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड यहाँ पे आप देख ही सकते हो F I Is and D I S का होल्डिंग बहुत ज़्यादा है, प्रोमोटर्स का होल्डिंग कम है। क्यों? अब ऑब्वियस सा बात है 100% ही है। अब 100 में अगर F I Is and D I S का होल्डिंग ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली किसी का होल्डिंग तो कम होगा, एंड पब्लिक का तो ऑलरेडी कम है तो प्रोमोटर्स का ही कम होगा। <clears throat> Sorry, तो यहाँ पे आ, मुझे shareholding pattern तो ठीक ही लगा, कोई डरने वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हमने काफ़ी बात कर लिया, आई थिंक ओके सो बारह मिनट का वीडियो हो चुका है, हमने बारह मिनट बात कर लिया है। बाकी मैंने बिजनेस बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाया, फंडामेंटल हाथ लगाया है। अब टेक्निकल पे चलेंगे। बिजनेस समझना है, फिर से वही बात, आप इस वीडियो को देखो, आप यहाँ पे देखो मैं कब तक बिजनेस डिस्कस कर रहा हूँ, एक सेकंड यहाँ पे ओके सो यहाँ पे आप कह सकते हो मैंने यहाँ पे बिजनेस डिस्कस किया है एंड इसके बाद मैं फंडामेंटल में चला गया। तो आप देख सकते हो सोलह सत्रह मिनट तो बिजनेस डिस्कस हुआ ही है। तो इसीलिए बिजनेस समझना है, इस वीडियो को देखो, आई बटन पे आपको लिंक मिल चुका होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इसके टेक्निकल्स पे। सबसे पहला सवाल तो यही आता है, क्या अब हम इसे बाई कर सकते हैं? मतलब कोई रिकमेंडेशन नहीं है, किसी भी तरह का टिप कॉल कुछ भी नहीं है। फिर भी एक सवाल मेरे अंदर भी यही आएगा कि अब क्या ये बाइंग प्राइस पे है, क्या इसमें बाइंग की जा सकती है? तो आ, मैं बोलूँगा यस, इसमें बाइंग की जा सकती है, एक अपॉर्चुनिटी मुझे तो दिखता है। और मैंने इस यहाँ पे वीडियो बनाया था, क्यों बनाया था? क्योंकि मैंने आपको ये बताया था कि यहाँ पे जो है ये कुछ इस तरह का एक, मैं अगर थोड़ा जूम आउट करूँ आपको समझ में आएगा। ओके सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सबसे पहले तो एक थोड़ा सपोर्ट ले रहा था, लेकिन जब ब्रेक हो गया तो फिर ये रेजिस्टेंस बन गया। उसके बाद इसने काफ़ी बार इसी जोन में रेजिस्टेंस लिया है एंड उसके बाद ये जो है इस जगह पे आकर के ये ब्रेक हो गया। मैंने आपसे उस टाइम पे ये कहा होगा कि यहाँ से अगर ये ब्रेक हो जाता है तो ऊपर के साइड एंड फिर अगर ये नीचे आता है तो और अच्छा पोजीशन आपको बनाने मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो है एक जोन में ये चलने लगा था, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। तो अब इसने ऊपर ब्रेकआउट दिया और ये जो है इस ब्लैक लाइन को भी क्रॉस करके निकल चुका है। ये जो है ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एंड ये जो है एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। क्या रेजिस्टेंस, कैसे रेजिस्टेंस, तो मैं आपको दिखा दूं, ये देख सकते हो आप, यहाँ पे देखो रेजिस्टेंस, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा, और ब्रेक ब्रेकआउट मिला तो ब्रेकआउट में डायरेक्ट ये गिर गया बहुत ज़्यादा, ठीक है। एंड uh, बाकी उसके बाद मैंने यहाँ पे एक uh, यहाँ पे बना देता हूँ, मैंने बनाया नहीं है, एक सेकंड। यहाँ पे एक और जो है कुछ इस तरह का लेवल है, ठीक है। अब uh, ये लेवल कौन सा लेवल है, तो ये लेवल जो है, ये लेवल यहाँ पे आप देख सकते हो कंसोलिडेशन काफ़ी ज़्यादा है, मतलब यहाँ देखो एक सपोर्ट, फिर यहाँ पे सपोर्ट, फिर यहाँ सपोर्ट, फिर ये पूरा कंसोलिडेशन का ही जोन है, फिर ये ब्रेक हुआ तो यहाँ फंस गया, तो इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। एंड अगर आप देखोगे तो एक बॉक्स में ऐसे बना देता हूँ, जस्ट इस तरह से मैं बना देता हूँ, ठीक है, एक बॉक्स। एंड अगर मैं इसे पीछे लाऊं तो आप देख सकते हो ये बॉक्स जो है सेम इसी जगह पे आ रहा है और इसी जगह पे इसको एक रेजिस्टेंस मिला है। मैं इसे थोड़ा नीचे भी कर सकता हूँ ऐसे करके, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे गाइज ये एक रेजिस्टेंस पे फंसा है और नीचे ये सपोर्ट भी है, लेकिन आप इस चीज़ को भी ध्यान दो, अगर ये रेजिस्टेंस है, समझना इस चीज़ को, अगर ये एक रेजिस्टेंस है तो ये भी एक रेजिस्टेंस था जो कि ब्रेक हुआ और अब ये सपोर्ट बन जाएगा। और ये आपको दिख भी रहा होगा यहाँ पे इसने एक सपोर्ट लिया भी है, तो आप ये कह सकते हो इसने इस लेवल को एक बार रिटेस्ट कर लिया है इस तरह से, अब ये भागने के लिए तैयार है। ये लेवल जो है ये क्या उतना ज़्यादा स्ट्रांग है, तो मैं बोलूंगा ये उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। यस ये स्ट्रांग है, प्राइस फंस सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि प्राइस यहाँ पे फंसा हुआ ही रह जाएगा। हो सकता है प्राइस एक दो दिन कुछ ऊपर नीचे करे, लेकिन धीरे धीरे हायर हाइज बनाते बनाते एक दिन ये इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ पे आ, क्या पोजीशन बनाया जा सकता है, तो मैंने आपसे कहा बिल्कुल बनाया जा सकता है। इस ये रिटेस्ट किया, आप देख सकते हो इसने यहाँ पे इस लेवल पे एक बार रिटेस्ट किया, फिर वापस ये रिटेस्ट करने के लिए आ रहा है। तो अगर ये इस लेवल पे रिटेस्ट करता है, मतलब जिस प्राइस पे है ये तो ठीक ही है, कोई दिक्कत नहीं है, दो तीन रुपये ऊपर नीचे में कोई फर्क नहीं पड़ता है, अराउंड ये दस रुपये ऊपर है। तो अगर ये कल नीचे आता है एंड इस लेवल पे आता है ठीक है, नहीं तो आप इस लेवल पे ही बाइंग कर सकते हो। बाकी अगर इसको ये नीचे ब्रेक करता है, आ, मुझे तो इसका केस काफ़ी कम लगता है कि ये नीचे के साइड ब्रेक कर देगा, लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ अगर ये नीचे के साइड ब्रेक करता है तो कुछ इस लेवल पे एक इसको कह सकते हो सपोर्ट मिल सकता है, एंड then फिर ये वाला बॉक्स तो है ही। तो फिर अगर ये नीचे आता है तो आप फिर यहाँ पे कुछ मतलब स्टैगर्ड बाइंग करो, मैं, मैं करो नहीं, आप बाइंग ही मत करो, आपको जो करना है आप वो करो, मैं कोई बाइंग सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं दे रहा नहीं दे रहा हूँ मैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगा मैं क्या कर रहा हूँ ये तो मैं बता ही सकता हूँ। स्टैगर्ड बाइंग ठीक है, मैं करूँगा तो स्टैगर्ड बाइंग करूँगा और स्टैगर्ड बल्क बाइंग तो बिल्कुल नहीं करूँगा। स्टैगर्ड बाइंग यहाँ पे मैंने मान लो कुछ बाई किया, ठीक है, फिर कुछ नीचे आया फिर बाई किया, फिर कुछ नीचे आया फिर बाई किया, धीरे धीरे बाई किया, तो ये एक चीज़ है। बाकी मुझे लगता है कि अब यहाँ पे एक मोमेंटम आएगा एंड मोमेंटम आने के बाद मैं इसे थोड़ा एडजस्ट कर लूँ। ओके सो ये अब यहाँ पे मोमेंटम आएगा क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक फिफ्टी डेज का मूविंग एवरेज ऊपर आ रहा है टू हंड्रेड डेज के, एंड ये जो है एक बुलिश साइन होता है, तो ये भी एक पॉजिटिव साइन है। बाकी अगर आप जूम आउट करो तो यहाँ पे देख सकते हो ये ऑल टाइम हाई से काफ़ी ज़्यादा नीचे भी है, ऐसा नहीं है कि ये ऑल टाइम हाई के आसपास ही भटक रहा है। अगर मैं आपको बताऊं तो ये ऑल टाइम हाई से अभी भी guys around thirty seven percent down है, एंड जब मैंने पहले वीडियो बनाया था उस टाइम पे ये अराउंड फोर्टी फाइव परसेंट डाउन था और अब ये थर्टी सेवन परसेंट डाउन है। बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि हमने तो ये रैली मिस कर दी, अगर हमें पहले पता रहता, अगर ये वीडियो आप पहले देख लिए होते जो कि ट्वेंटी अप्रैल को बना था, तो आप शायद से इस रैली को मिस नहीं करते एंड ये सब कुछ। तो ये सब ऐसी बातें मतलब सही नहीं है। ऐसा बात नहीं है कि अगर आज कल के दिन ये फिफ्टीन परसेंट भागा है तो और नहीं भागेगा। हो सकता है कि ये यहाँ से मल्टी बैगर हो जाए, अगर यहाँ से ये पाँच गुना सात गुना होता है, मैं आपको बता रहा हूँ होगा या नहीं होगा वो तो मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन मान लो कोई स्टॉक अगर पाँच गुना सात गुना होता है एंड आपको पता था कि ये स्टॉक मल्टी बैगर है, तो आप पंद्रह सत्रह परसेंट के लिए क्यों छोड़ दोगे? पाँच सौ छः सौ परसेंट आपको कमाने हैं, मतलब आपको मिलने वाले हैं, आपको लग रहा है, तो आप पंद्रह सत्रह परसेंट के लिए क्यों कॉम्प्रोमाइज़ करोगे कि हाँ ये पंद्रह परसेंट भाग गया, मैंने पंद्रह परसेंट नहीं लिया तो अब मैं नहीं ले सकता। स्टॉक को पीछे देख करके आगे का अंदाजा नहीं लगाना चाहिए कि अगर कोई स्टॉक, मान लो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अगर कोई स्टॉक इस तरह से भागा है एंड वो सिक्सटी परसेंट मतलब भागा है एंड अब आपको लग रहा है कि ये आपको मिला, अब अब आपको मिला ये स्टॉक एंड अब आपको लगता है ये ऊपर जाएगा, लेकिन आप ये सोच रहे हो ये तो सिक्सटी परसेंट ऑलरेडी भाग चुका है, अब ये नहीं भागेगा, तो ये गलत बात है। मतलब टेक्निकल्स को देख करके ओवर वैल्यूड अंडर वैल्यूड पता नहीं लगाना चाहिए। हाँ पी देख लो, फिर आप R O E R O C देख लो, फंडामेंटल्स देखो, बिजनेस देखो, फिर आप गेस करो तो ठीक है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स आपने देखा और आपको लग रहा है सिक्सटी परसेंट भाग चुका है, अब ये नहीं भागेगा, तो ये गलत है। हो सकता है आपने इसे छोड़ दिया सिक्सटी परसेंट देख करके, कल के दिन ये भाग करके सिक्स हंड्रेड परसेंट हो गया, तो आप सिक्स हंड्रेड परसेंट कमा सकते थे, लेकिन आपने सिक्सटी परसेंट के चक्कर में सिक्स हंड्रेड परसेंट छोड़ दिया। तो वही चीज़ है। बाकी इसीलिए कहते हैं कि स्टॉक के पिछले परफॉर्मेंस को देख करके आगे क्या होने वाला है इसका अंदाज़ा मत लगाओ। हाँ, टेक्निकल्स ऑब्वियसली अगर कप एंड हैंडल पैटर्न बनता है तो वो एक अलग बात है कि हाँ पैटर्न के बेस पे पीछे देख रहे हो। बाकी स्टॉक अगर फिफ्टी भागा है तो और आगे नहीं भागेगा ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है। तो बस गाइज काफ़ी टेक्निकल्स के बारे में हमने बात की। अ, अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है, एजुकेशनल पर्पस के हिसाब से। सबसे पहले मैं तीन सर्कल बनाता हूँ, ठीक है, बाई, होल्ड, सेल, ठीक है। सेल तो मैं बिल्कुल रिकमेंडेशन, मतलब रिकमेंडेशन तो मैं दे ही नहीं रहा, लेकिन पर्सनली मैं कभी सेल पर तो उतना ध्यान नहीं देता हूँ, आ, कोई आ, अगर एडवर्स सिचुएशन नहीं आ जाता है तो। बाकी बाई करने का आप बाई कर सकते हो, होल्ड तो आप बिल्कुल करो ही, मैं तो होल्ड कर रहा हूँ पर्सनली, आपका क्या मुझे नहीं पता, मतलब मैं तो नहीं बता रहा आपको आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि रूल्स के खिलाफ है और क्या कर सकते हैं। बाकी एंड करते गए यहीं पे वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा ऑब्वियसली आपको पता ही है क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना है। शाम को एक और वीडियो आएगा एंड हो सके तो मैं तीन वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करूंगा कुछ दिन में, तो इसके लिए भी stay tuned, subscribe, like, share सब कुछ आपको पता ही है। बाकी एंड करते हैं वीडियो को, अम, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.